Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो कैसे हो आप सब? आशा है कि सब बढ़िया होगे, स्वस्थ होगे और आपकी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। फिलहाल आज की वीडियो में हम बात करेंगे Articles के कुछ most important question, exercise type questions. तो फिलहाल करते हैं अपने वीडियो को शुरू। तो वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा आज का, dash secretary and dash treasurer was there. तो मैंने आपको इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस बताई है आर्टिकल से रिलेटेड। तो जब मैंने कहा था अगर दो वर्ड्स को क्या है आपका एंड जो कनेक्टर है ज्वाइन कर रहा है, साथ ही साथ क्या है एक सिंगुलर के लिए फॉर्म हो रहा है, जो वॉज है वो क्या है आपका सिंगुलर होता है, सिंगुलर चीज़ों के लिए क्या है वॉज का यूज़ किया जाता है। और जो कनेक्टर है आपका एंड होगा तो सिर्फ जो आर्टिकल है वो एक बार लगेगा और सबसे पहले द लगेगा, और जो एंड के बाद है वहाँ कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है आपका वो बिल्कुल सही है, द सेक्रेटरी एंड डैश जो है वहाँ पे कोई Articles नहीं लगेगा, no article treasurer was there. But देखो क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, dash secretary and dash treasurer were there. But अगर आपके पास कहीं पे भी क्या है अब प्लूरल फॉर्म की बात हो रही है और कनेक्टर एंड का यूज़ होगा, तब आपके पास दोनों में क्या है द का यूज़ होगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है क्वेश्चन नंबर टू का, the secretary and the treasurer were there. अगर आपके पास सिंगुलर होगा तब आपके पास एंड के बाद कोई प्लूरल कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं होगा। बट अगर आपके पास कोई प्लूरल होगा दिया हुआ तब आपके पास अगर एंड दिया होगा कनेक्टर तो उसके बाद क्या है आप आर्टिकल का यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की, तो ये हमारे पास dash black and dash white horse is mine. तो यहाँ देखो जो इज़ है वो क्या है आपके पास एक सिंगुलर के लिए यूज़ किया जाता है। तो आखिर आप यहाँ पे कौन सा आर्टिकल का यूज़ करोगे तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कि यहाँ पे आप कौन सा आर्टिकल यूज़ करोगे। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, I want to buy dash x-ray plant. तो जो आपके एक्सरे है वहाँ पे जो आपकी साउंड आ रही है वो आपके पास वॉवल साउंड आ रही है। It means यहाँ पे जो हम यूज़ करेंगे वो एन आर्टिकल का यूज़ करेंगे, क्योंकि जहाँ भी हमारे पास एक्सरे यानी कि वॉवल साउंड्स आती है वहाँ पे हम हमेशा एन का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, it is dash unit of measurement. तो जो यूनिट है ये हमारे पास why you की साउंड प्रोड्यूस कर रहा है यहाँ पे, जो कि हमारी कॉन्सोनेंट साउंड है। कहीं पे भी यूनिट या यूनिवर्सिटी आता है तो उससे पहले हम हमेशा अ का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है आपका वो बिल्कुल सही है, it is a unit of measurement. Next question है हमारे पास, you are dash unlucky student. तो you know what, जो अनलकी है यहाँ पे जो हमारी साउंड आ रही है तो हमारी वॉवल साउंड आ रही है। तो आप सभी को पता है जहाँ भी वॉवल साउंड आती है उससे पहले हमेशा एन का यूज़ होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है, you are unlucky student. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है हमारे पास, The harmonium is dash musical instrument. तो म्यूजिकल जो वर्ड है यहाँ पे जो हमारी साउंड आ रही है वो कॉन्सोनेंट साउंड आ रही है और इससे पहले हमेशा हम अ का यूज़ करते हैं। बट अगर कई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के नाम आ जाते हैं जैसे कि हारमोनियम, पियानो, तबला, गिटार, तो हम द का यूज़ करते हैं हमेशा, याद रखना आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, Hindi is dash difficult language. तो डिफिकल्ट से पहले आखिर हम कौन से आर्टिकल का यूज़ करेंगे? तो डिफ़िकल्ट से पहले हम हमेशा अ आर्टिकल का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है, Hindi is a difficult language. Next question की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है हमारे पास, eggs are sold by dash दर्जन। तो आप सभी को पता है जब भी हम क्वांटिटी या मेजरमेंट्स की बात करते हैं, जैसे कि किलो हो गया, किलोमीटर हो गया, दर्जन हो गए, तो उससे पहले हम हमेशा द का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, eggs are sold by दर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारे पास, mathematics is dash easy subject. तो जो आपके पास इजी है वो आपके पास यहाँ पे वॉवल साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है, तो इजी से पहले हम आर्टिकल यूज़ करेंगे एन। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है हमारे पास, my wife is dash B A but I am dash M A. तो बी ए से पहले हम हमेशा अ का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे हम क्या है, बी ए से पहले अ आर्टिकल यूज़ करेंगे और एम ए से पहले हम हमेशा एन आर्टिकल का यूज़ करेंगे। यानी कि जो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा बिल्कुल सही है, my wife is a B A but I am an M A. Next अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की, तो ये है हमारे पास dash water is necessary for life. जो पानी है वो जीवन के लिए क्या है, बहुत आवश्यक है। तो वाटर से पहले हम कौन सा आर्टिकल यूज़ करेंगे? तो वाटर से पहले जो हमारा आर्टिकल यूज़ होगा वो है हमारे पास नो आर्टिकल। क्यों? क्योंकि वाटर हमारे पास अनकाउंटेबल नाउन है, पानी को हम गिन नहीं सकते। जहाँ भी अनकाउंटेबल नाउन थिंग्स आती है उससे पहले हम कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास, the poor boy is dash orphan. तो जो हमारे पास ऑर्फन है वो हमारे पास जो साउंड क्रिएट कर रहा है, यहाँ पे प्रोड्यूस कर रहा है, वो हमारे पास वॉवल साउंड आ रही है। इट मीन्स यहाँ पे जो हम आर्टिकल यूज़ करेंगे वो हम एन का यूज़ करेंगे, क्योंकि जहाँ भी वॉवल साउंड आएगी वहाँ एन का यूज़ होगा। तो the poor boy is an orphan, option number B बिल्कुल सही। नेक्स्ट बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, she was in dash temple. जो टेम्पल है उससे पहले हम अ आर्टिकल का यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारी कॉन्सोनेंट साउंड आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे पास, शी इज डैश ब्यूटी. तो जो ब्यूटी वर्ड है ये हमारे पास क्या है, कॉन्सोनेंट साउंड को प्रोड्यूस कर रहा है। तो जहाँ भी कॉन्सोनेंट साउंड आती है वहाँ हम अ का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, she is a beauty. Next अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारे पास, टाइगर आर डेंजरस एनिमल. तो जो डेंजरस है अगर हम उससे पहले आर्टिकल की बात करेंगे तो यहाँ पे हम क्या है, नो आर्टिकल लगाएंगे।
क्योंकि अगर डेंजरस के बाद एनिमल होता, मतलब सिंगुलर फॉर्म में दिया होता, तब हम यहाँ पे क्या है कोई और आर्टिकल यूज़ करते हैं। बट यहाँ पे एनिमल्स है जो कि प्लूरल है, तो यहाँ पे हम नो आर्टिकल की बात करेंगे, तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारे पास, there was dash stone in his pocket. तो जो स्टोन है वो हमारे पास कैसी साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, कॉन्सोनेंट साउंड। तो कॉन्सोनेंट साउंड से पहले हम किसका यूज़ करते हैं हमेशा, अ का। तो यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्वेश्चन है हमारे पास, my brother in law is dash D S P. तो जो आपके पास डीएसपी है वो आपके पास कैसी साउंड को क्रिएट कर रहा है, यहाँ पे एक कॉन्सोनेंट साउंड हमारे पास आ रही है डीएसपी। तो आप डीएसपी से पहले जो आर्टिकल यूज़ करोगे वो है आपके पास। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का सही ऑप्शन है आपके पास option number A, my brother in law is a DSP. Next अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारे पास, mister Vishal is dash SP. तो जो आपके पास एसपी है ये आपके पास जो साउंड क्रिएट कर रहा है वो हमारे पास वॉवल साउंड है। बट कई ऐसे अल्फ़ाबेट्स भी मैंने आपको लिखाए हैं, अगर आप उनको याद रखोगे तो उससे पहले हमेशा आप क्या है एन का यूज़ करोगे। अगर आपके पास क्या है एक एब्रीविएशन फॉर्म में आते हैं, इसकी S dot P, D dot S dot P ऐसे अगर आते हैं तो उससे पहले आप कैसे कैसे क्या क्या आर्टिकल यूज़ करोगे। तो जब भी आपके पास एस वाली जो फॉर्म आती है अगर कभी भी एब्रीविएशन में सबसे पहले तो आप एन का यूज़ करोगे। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका बिल्कुल सही है, mister Vishal is an S P. Next अगर हम बात करते हैं question number twenty, most important question है आपका। तो क्वेश्चन है आपके पास dash fire broke out in my village. तो जो आपकी फायर है आखिर ये आपके पास कौन से साउंड को क्रिएट कर रही है, तो जो फायर है वो आपकी जो साउंड क्रिएट कर रही है वो है हमारे पास कॉन्सोनेंट। और जब भी हमारे पास कहीं पे भी कॉन्सोनेंट साउंड आती है उससे पहले हम हमेशा अ का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है, a fire broke out in my village. तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा है कि आज की वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी जो इसके सारे इंपॉर्टेंट नोट्स है और एक्स्ट्रा मटेरियल की बात हुई थी वो मैं आपको आज ग्रुप में भेज दूंगा कि जितने भी मेरे पास एक्स्ट्रा मटेरियल और नोट्स पड़े हैं आर्टिकल से रिलेटेड। तो अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर आप चैनल पर नए हो।